नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। AGRI DOSE BY PK में आपका स्वागत है और मैं प्रदीप कुमार चौटाला। आज अपने बात करेंगे पशु आहार प्रबंधन से संबंधित जो मुख्य टॉपिक है चारा संरक्षण के बारे में। किसके बारे में? चारा संरक्षण। और चारा संरक्षण में अपने नाम आता है साइलेज का। आज अपने बात करेंगे भी चारा संरक्षण है क्या, साइलेज है क्या और कौन कौन से इसमें महत्वपूर्ण बिंदु आते हैं। इससे पहले की वीडियो में अपने बात कर चुके हैं मुख्य चारा फसलों के बारे में। उसमें अपने पढ़ चुके हैं बरसीम है, रिजका है, जई है, हाथी घास है, इन सभी के बारे में। तो उन सभी वीडियो के लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो वो भी आप पढ़ सकते हो। अच्छा, इसी के साथ मैं आपका एक चीज और क्लियर कर दूं, अपने पशुपालन का जो पशु परिचर का टॉपिक है उस टॉपिक में एक जगह एक सिलेबस में लाइन लिखी हुई है पशु प्रबंधन, वहां उतना ही नाम लिखा हुआ है पशु प्रबंधन। लेकिन आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं, पशु प्रबंधन में आपको आहार प्रबंधन, आवास प्रबंधन, जनन यानी प्रजनन संबंधी प्रबंधन और दुधारू गाय और इनसे संबंधित प्रबंधन और अन्य प्रबंधन जिसके अंदर लैब की ध्यान है और उपकरणों से संबंधित जो जानकारी है वो आएंगी, सारी चीजें उसमें आएंगी। तो केवल इतना नहीं कि प्रबंधन इतना का भी प्रबंधन में क्या मैनेजमेंट पशुपालन की ये प्रबंधन इतना नहीं पढ़ना, सारे टॉपिक इसमें आएंगे जिसमें अपने देखो सारे बिंदु अपने अपलोड करिए जा चुके हैं ना। और जहां पशु प्रबंधन में अगर अपने आहार टॉपिक उठाते हैं तो आहार से संबंधित टोटल वीडियो अपने डाल दी, चाहे वो वीडियो चारे से संबंधित है, टोटल चारे के फसलों के प्रकार अपनों ने पढ़ दिए, आहार निर्धारण पढ़ दिया, आहार के टाइप पढ़ दिए, संतुलित आहार कैसा है, जीवन निर्वाह आहार कैसा है, गाभिन गाय का, दुधारू गाय का, बैलों का, सारा बाजी मैं को एडू ले गए चोटी ताई टोटल मैटर ठोक दिया यहीं पर यूट्यूब चैनल पर। हाँ वो बाजी सारो फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो किया ही देखो, एक कर देखो, पचास बार देखो, ठीक है। हाँ तो प्रबंधन में वो सारी चीजें आएंगी राजा, है ना। आज अपने बात करेंगे साइलेज क्या है और साइलेज से संबंधित चारे से संबंधित। देखो अभी तक अपने जो बरसीम, रिजका, जई ऐसे चारे वाले फसलें पड़ी, ये तो थी सीधी चारे की फसल, एक भी सीधा चारा ले आया, कुतर काटना मशीन में दियो, काटियो और चल टोकरियो भरियो ठोक्यो, ठीक है। आज अपने बात करेंगे भी विपरीत मौसम के अंदर, जब जैसे मान लीजिए अक्टूबर नवंबर है या अपने अप्रैल जून महीना तपती लू, ठीक है, ऐसी कंडीशन के अंदर जब चारा नहीं मिल रहा है एडवर्स कंडीशन में, तो अपने चारा संरक्षण करना है। तो चारा संरक्षण क्या है, पहली बात तो अपने पढ़ेंगे चारा संरक्षण के बारे में कि भी चारा संरक्षण कैसे करना है, प्रिजर्वेशन यानी चारे को लंबे समय तक बचाना है। इसी चारे संरक्षण में अपने क्या पढ़ेंगे, साइलेज के बारे में। देखो साइलेज के बारे में, अब चारे संरक्षण के अंदर कभी चारे को बचाना है, जैसे अपने पढ़ते हैं ना मृदा संरक्षण, वायु और इसके अलावा जल संरक्षण। हालांकि वायु का भी संरक्षण कहने को लोग गलत नहीं रहेगा, क्योंकि पॉल्यूशन को देखते अब वायु को बचाना भी बहुत जरूरी हो गया। अभी तक तो अपने कह रहे थे मिट्टी बचाओ, किसानों को बचाओ, कृषि बचाओ, जल बचाओ। अब मुझे लग रहा है अपने इस कहने में कोई दोहराई नहीं है, अतिशयोक्ति भी नहीं होगी कि वायु को भी बचाओ। पॉल्यूशन इतना ज्यादा है कि भी टोटल की टोटल वायु खराब हो चुकी है, तो ये भी बहुत जरूरी हो गया। देखो अपने बात कर रहे हैं साइलेज की और चारे संरक्षण की, यानी चारा संरक्षण कि भी जब भी कोई चारा विपरीत समय के अंदर, विपरीत समय में, विपरीत समय के अंदर क्या करेंगे, किसी एक क्षेत्र में या किसी जगह पर अपने चारा इकट्ठा करा और जब उसकी आवश्यकता पड़ी वो चारा निकाल लिया, उसको चारा समय। वैसे होता है ना, आप बैंक में जावा का जी लियो दो करोड़ की एफडी कर दो, बोला बता दिया कि आ रहा चलो पचास लाख की एफडी कर दिया, हाँ पचास लाख की एफडी करा दी, ये संरक्षण हो गया पैसे का। और जद कोई ब्याह साहो एडो मेडो लियाओ तुड़ाई एफडी ए चक्को पीसा, वो संरक्षण ही है। ऐसे अपने साइलेज में पड़ेंगे। और मैं कह रहा हूं सौ परसेंट भाई साहब, कितने परसेंट है, सौ परसेंट प्रश्न आएगा साइलेज से, ठीक है ना। अब अपने इसमें देखेंगे भी साइलेज है क्या। पहली बात तो साइलेज क्या है, कुछ प्रश्न बनेंगे। साइलेज क्या है, मुख्य फसल कौन सी है, साइलेज तैयार करने के लिए मुख्य फसल कौन सी है, यानी किस फसल से तैयार किया जाएगा। तीसरी बात, साइलेज बनाने की क्रिया को क्या कहते हैं, बनाने की क्रिया, क्रिया कौन सी होती है, ठीक है ना। इसके अलावा बनाई कब जाएगी, नमी प्रतिशतता, किस प्रकार का चारा है, चारे का प्रकार, चारे का प्रकार के बारे में, यानी ये मुख्य मुख्य बिंदु है अपने जो बनाई किस में जाएगी, कहां क्या क्या बनाया जाएगा, कैसे बनाई जाएगी, कैसे बनाए, साइलेज का वर्गीकरण क्या है, ये सारे बिंदु साइलेज से संबंधित है। यानी साइलेज, पहली बात तो साइलेज हुआ क्या भाई जी, फिर मुख्य फसल किसी यूज करा, फिर बनाने की क्रिया क्या है, चारे का प्रकार कौन सा होगा, कैसे बनाएंगे और किस प्रकार के। देखो साइलेज वैसे एक प्रकार का रसीला चारा है, मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, है क्या वैसे रसीला चारा है। रसीला चारा मतलब गिल्ले का मतलब इया को नहीं थे जब पानी में भेगेर डायरा ठाण में घेर दियो जी गिल्लो करण को के, गिल्ला चारा का मतलब अपघटित करा के तैयार किया गया चारा है। साइलेज क्या होता है राजा, ऐसे गड्ढों के अंदर, एयर टाइट गड्ढों के अंदर घास को काट कर, जो नमी युक्त घास है उसको काट कर टाइट दबा दिया जाता है। अब इसके अपघटन से, क्योंकि इसमें अवायवीय जीवाणु होंगे। ये अवायवीय जीवाणु क्या करेंगे, इस घास को अपघटित करेंगे। इन्हें यह समझो जी आपा खेत तो मक्की काट के मक्की ले आया, जवार ले आया, जई ले आया, बिन सूनी कुतर कर ले, कुतर करने के बाद सूनी काट के बिन इन गड्ढे के अंदर डाल ली, गड्ढे के अंदर भर दी। अब इस गड्ढे को जमा के भर दी, भाई हवा ना रह जाए। अब थे को जी गड्ढो भरा तो नीचे तो माटी लाग जाएगी, नहीं, इसके चारों तरफ अपने घास लगा देंगे सूखी, नीचे कुछ सूखी घास बिछा देंगे। अब इसको पूरा टाइट भर देंगे। टाइट भरने के बाद गड्ढे को पूरा पैक कर देंगे एयर टाइट, भी पून को तीन को ही नहीं बढ़ जाए। जी मान लो चिप्स वाला पैकेट को नहीं है अपने, चिप्स का पैकेट कर लो या किसी भी पदार्थ का अपने पैकेट कर लो, बिल्कुल टाइट होता है, एयर टाइट है ना। एयर टाइट जब आता है ये और उसमें हल्का सा छेद निकल जाता है, हल्की सी वायु एंटर कर जाती है, आपने देखा होगा, पूरा खराब हो जाए वो, यहाँ गिज्जो गिज्जो हो जाए। पाड़ा में देखो, यहाँ पर गच्चक लियावा, रेवड़ी लियावा, पापड़ी लियावा, अरे मुंह में पानी आए। हाँ, अब अपने लाते पैकेट होता है बंद, और जैसे ही वो खुल जाता है, हवा गई, उसका जो सॉफ्टनेस है वो, जो हार्डनेस है वो सॉफ्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। वैसे इसमें उस चारे को इसमें दबाएंगे टिका के, अपने चारे में दबा दिया, दबाने के बाद अवायवीय जीवाणु होंगे एनएरोबिक बैक्टीरिया, वो इसको अपघटित करेंगे और रसीला चारा च्यवनप्राश वर्गो बनाते हैं। मुख्य फसल कौन सी होगी? मुख्य फसल आपको पता ही है, मक्का है, जवार है, जवार है, जई है। बनाने की क्रिया क्या कहलाती है? साइलोइंग कहलाती है, है ना। चारे का प्रकार कैसा होना चाहिए? चारा होना चाहिए रसीला या नम। कैसे बनाएं? यानी भूमि में दबाकर गड्ढों के अंदर। और वर्गीकरण में अपने पढ़ेंगे मीठी साइलेज, अम्लीय, है ना, ये सारे, ये सारी चीजें अपने किसमें पढ़ेंगे? साइलेज के बारे में पढ़ेंगे। तो इन सभी बातों का अपने चर्चा करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं साइलेज चारा संरक्षण के बारे में। हाँ, अभी तक अपने बात करी कि भी चारा संरक्षण है क्या और साइलेज क्या है। अब अपने बात करने जा रहे हैं कि यानी चारे संरक्षण की परिभाषा क्या होगी और साइलेज की परिभाषा क्या होगी। देखो, अभी तक तो अपने बात की कि चारा संरक्षण क्या था कि जो विपरीत समय आता है और जब एडवर्स कंडीशन या एडवर्स क्लाइमेट आ जाती है तब तो पशुओं को चारे की सबसे ज्यादा रिक्वायरमेंट है। अब ऐसी कंडीशन में अपने पशुओं को संरक्षित चारा खिलाना पड़ेगा। तो पहली बात संरक्षित चारा अपने क्या है इसकी डेफिनेशन देखेंगे, इसी के साथ अपने साइलेज की डेफिनेशन देख रहे हैं अब, और कौन कौन सी मुख्य फसल है वो साइलेज में अपने प्रयोग कर रहे हैं। तो देखो, अभी अपने बात करेंगे सबसे पहले चारा संरक्षण की, यानी जो फूड कंजर्वेशन है वो फूड कंजर्वेशन है क्या, है ना। अब देखो, जैसे विपरीत समय आ गया, विपरीत या एडवर्स क्लाइमेट जब आएगा, विपरीत मौसम आएगा, तो एक समय ऐसा आएगा जब चारे की बिल्कुल खत्म हो जाता है। ऐसी कंडीशन में जो दुधारू गाय है या जो सूखी गाय है या जो कार्य करने वाले जो बैल हैं या प्रजनन करने वाले सांड हैं या जो नर हैं, उनको अतिरिक्त भोज्य पदार्थ की आवश्यकता होगी। और उस समय अगर अपने भोज्य पदार्थ प्रोवाइड नहीं करवाया तो बोलो तो क्या दिक्कत हो जाएगी, उत्पादन घट जाएगा। ऐसी स्थिति में चारा संरक्षण करवाना बहुत ज्यादा जरूरी है, है ना। तो देखो, चारे की कमी के समय पशुओं को पौष्टिक चारा उपलब्ध करवाने के लिए चारे को एक निश्चित क्षेत्र में या निश्चित स्थान में दबाया जाता है। दबा के अपने स्टोर करेंगे, उसे क्या कहते हैं, चारा संरक्षण कहते हैं। फूड कंजर्वेशन कह दो या फूड प्रिजर्वेशन कह दो। जैसे देखो अपने हॉर्टिकल्चर में अपने प्रिजर्वेशन पढ़ते हैं ना, यानी फलों को या सब्जियों को लंबे समय तक, अब परिरक्षण की परिभाषा बता रहा हूं, फलों व सब्जियों को लंबे समय तक उनके स्वाद में, उनके गंध में, उनके रंग में बिना परिवर्तन किए लंबे समय तक सुरक्षित रखना क्या कहलाता है बोलो, परिरक्षण कहलाता है। वैसे ही संरक्षण होगा, चारे को अपने किसी स्थान में दबा लिया या स्टोर करके रख लिया, लेकिन चारे के स्वाद में, गंध में कोई परिवर्तन नहीं होना चाहिए। इया को नहीं जिया मान लियो चारो खा लियो मक्का गोर वो सड़ गया ऐसो बन गयो कड़ा कई बन गयो, गा ने खाए बाद में गा झाल गई भैंस को, अरे मारा पड़ोसिया ने ला गा भैंस को झाल गई, बिन गा गैर भैंस गई इया जेवड़ा गाल रखे कड़ा के दे दियो के, है ना। हाँ, तो इया चारो कौन देनो को भी किंगो की बना दियो, वो कह जू कढ़ाई में टेक्यो तो शीरो बना दियो दगड़, समझना। वो कहेगा जू कढ़ाई में कर गए बिन गर्म आटा ना फिर ठंडो पानी टेक दियो तो वो कढ़ाई में सीरो बन जाए, वो कुड़छियां गई चिपे रातां गई चिपे, मैं कहूं ई हिसाब सौदो को नहीं। भी जो बनाया है परिरक्षी पदार्थ है ना, हाँ जो परिरक्षी पदार्थ बनाया उसका स्वाद और रंग में कोई परिवर्तन नहीं होना चाहिए। तो विपरीत समय में जो अपने चारा संरक्षित किया है दबाकर, उसको क्या कहते हैं अपने चारा संरक्षण कहते हैं। और मैं बार बार कह रहा हूं इस टॉपिक से एक परसेंट डैम श्योर हूं मैं, डैम श्योर मतलब सौ परसेंट यहां से प्रश्न आएगा, मतलब आएगा, मतलब आएगा भाई जी, रोकनी ही कोई नहीं कोई थान मैं पेपर में दिखा दूंगा और पेपर में आने के बाद फिर मैं ये वीडियो अपलोड करके तुम्हें दिखाऊंगा, देखो थान कहीं नहीं मैं, हाँ बस भाई बात है, घर का जोगी जोगना बाहर का जोगी सिद्ध। अब थाने मैं क्वेश्चन थारे कौन मन पेपर में आ जाएगा, हाँ गुरुजी साची कहता के, ठीक है। तो देखो अब चारे की अपने कहा कमी आएगी, और चारे की कमी आएगी तो उसको किसी निश्चित स्थान में किसी निश्चित स्थान में दबा देंगे, ठीक है। अब चारे की कमी आएगी कब, तो सबसे ज्यादा चारे की कमी अक्टूबर नवंबर और अप्रैल जून में आती है। अब अक्टूबर नवंबर जैसे मान लीजिए, उस समय क्या होगा, अपने अक्टूबर नवंबर के आसपास जितनी भी कपास वगैरह की फसलें होती है वो कट कुटा के तैयार हो जाती है पार, और गेहूं की बिजाई होके बिल्कुल खेत में काम सेट। अब चारे की कोई फसल नहीं है अपने पास, है ना, ऐसी स्थिति में स्टार्टिंग में, तो ऐसी स्थिति में पशुओं को चारा उपलब्ध करवाना है तो अपने को चारा संरक्षण बहुत ज्यादा जरूरी है। उसी के लिए तो अपने साइलेज बना रहे हैं। तो सबसे ज्यादा पहला प्रश्न, सबसे ज्यादा चारे की कमी किस महीनों में आती है या किन दिनों में आती है? तो अक्टूबर, नवंबर और अप्रैल, जून। अगर ऐसा प्रश्न ना देके एग्जामिनर घुमाए तो वो क्या पूछेगा? शीतकालीन और ग्रीष्मकालीन, ऐसी स्थिति बिल्कुल। अब पूरा शीतकाल नहीं होगा, उसका कुछ समय अक्टूबर, नवंबर और ये अप्रैल से जून का जो समय है, यहां भी, भी चारे की कमी देखने को मिलती है। अब देखो साइलेज क्या है, अभी तक अपने बात की है ना कि भाई साइलेज को अपने क्या करेंगे, किसी गड्ढे के अंदर अपने दबाएंगे। सबसे पहले तो आपको ये समझना कि साइलेज एक रसीला चारा है और चारे के अंदर जब अपने पढ़ते हैं साइलेज और हे के बारे में, तो साइलेज तो कैसा है, रसीला ही चारा है। रसीला मतलब मैं कुछ चमनप्राश वर्गो है, एन या जाडो जाडो और रसीलो। और साइलेज है बिल्कुल सूखो, सूखो मतलब थैया मान लो जी आप इस सब गोल की बुरकी लिया नहीं तो बस सूखो पाउडर एन कत्ती सूखो, ठीक है। तो वैसे यदि तूड़ी वाली तरिया है, हे तो होती है सूखी और साइलेज होती है गिल्ली, गिल्ले चारे से बनेगी। साइलेज क्या है? भूमि में दबाकर तैयार किया गया चारा जिसमें सभी पोषक तत्व मौजूद हो तथा किसी प्रकार की गंध ना हो। रसीले चारे को क्या कहते हैं? साइलेज। भूमि में यानी गड्ढे में दबाकर अपने उस चारे को सड़ाकर अपघटित करके तैयार करेंगे। ऐसा चारा जिसमें कोई अन्य गंध उत्पन्न नहीं हो और रसीला होना चाहिए, रसदार होना चाहिए, उस चारे को अपने क्या कहेंगे? साइलेज कहेंगे, ठीक है ना। भूमि में दबाएंगे, रसदार अपघटन होने के बाद किण्वन यानी फर्मेंटेशन की क्रिया होगी इसके अंदर। साइलेज में भूमि में दबाएंगे, बिल्कुल एयर टाइट बंद कर देंगे ताकि कोई भी अन्य वायवीय जीवाणु या हानिकारक जीवाणु ना बने। उसको पूरे गड्ढे में डाल के पूरे के पूरे चारे को एक गड्ढे में दबाते हैं अपने, है ना। उसके लिए तीन प्रक्रिया होती है, अपने गड्ढे में भी दबा सकते हैं, लंबे लंबे टावर बुर्ज भी बना सकते हैं ना उसके बनाने के लिए, तो वो भी आगे अपने आप बात करेंगे। तो इसको अपने भूमि में दबाएंगे साइलेज को, और भूमि में एन सुनो नानो दबा के जी आप तूड़ी वाले साल में तूड़ी कौन गाल है, गंठड़ी गेरा पानी छिड़कर भी पर बास लागर दोनों लाता हूं एन जमा दिए सुनी बिया जमानो है इन्हें, ठीक है। तो उसको ऐसे दबाया जाएगा। मुख्य मुद्दा ये है एयर टाइट होना चाहिए। जहां अपने जो चारे को गड्ढे के अंदर दबाएंगे ना साइलेज को, जैसे इस गड्ढे में दबा रहे हैं, तो साइलेज को अच्छी तरह दबाने के बाद इसको इतना एयर टाइट करें किसी भी प्रकार की कोई हवा, कोई अन्य वायवीय कण, कोई पानी की बूंदे अब इसमें प्रवेश ना करें, ऐसे दबाना है। अन्यथा क्या हो जाएगा, जी हाँ देख लियो आपने घरा में आप अचार चूर गला और डब्बी हो जो ढक कई दिन गुल्लो छोड़ दे और तेल भी में कम हो जाए भी बुफना आ जाए, आज को नहीं आ जाए, क्योंकि वायु में उपस्थित बैक्टीरिया उसमें चले गए, कवक उसमें चली गई, अब वो खराब कर देगी फल व सब्जी को। सेम है तो भूमि में दबाकर तैयार किया गया चारा, प्रश्न दो बन सकते हैं, साइलेज है रसीला चारा या सूखा चारा? रसीला चारा। दूसरी बात, साइलेज तैयार किया जाता है, दबाकर तैयार किया जाएगा, भूमि में दबा सकते हो, टावर में दबा सकते हो, अवायवीय माध्यम में रख के कर सकते हो, ठीक है ना, वो साइलेज होगा। दूसरी बात आती है कि साइलोइंग क्या है या इंसाइलिंग क्या है।
जिन गड्ढों में, जका मतलब दरडा में, देसी भाषा में दरडी तो क्या, हाँ, जिन गड्ढों के अंदर अपने साइलेज तैयार करेंगे ना, उनको क्या कहते हैं? साइलोइंग कहते हैं। जिन गड्ढों में साइलेज तैयार करेंगे, यानी साइलेज बनाने की जो क्रिया होगी दबाकर पूरी प्रोसेस, उस क्रिया को क्या कहते हैं? साइलोइंग या इनसाइ इनसाइलिंग। यानी साइलेज बनाने की क्रिया, गड्ढों में अपने दबाएंगे, दबाने के बाद एयर टाइट करने की ये जो पूरी प्रोसेस है, यानी फसल को काटी, काटने के बाद उसको गड्ढों में दबाई और एयर टाइट बॉक्स में उसको बंद कर दिया। बॉक्स का मतलब गड्ढे में। इस पूरी प्रोसेस को क्या कहते हैं? साइलोइंग या इनसाइलिंग। अपने वही बात करेंगे जो पेपर में आने वाली है और एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, है ना। इसको अपने क्या कहते हैं? इनसाइलिंग कहते हैं। अब बात आती है साइलो क्या है। देखो ये तो है इनसाइलिंग और एक है साइलो। इनसाइलिंग तो क्या है, जो प्रोसेस है पूरी की पूरी साइलेज बनाने के, और साइलो वे गड्ढे या वे बुर्ज या वे खाइयां जिनके अंदर साइलेज तैयार की जाती है उनको क्या कहते हैं? साइलो कहते हैं, है ना। देखो वे गड्ढे, नालियां, बुर्ज, टावर जिनमें साइलेज तैयार होता है। देखो गड्ढे का मतलब पिट है, पिट, पिट है, यानी अपने पिट पड़ते हैं ना गड्ढा। और नालियों का मतलब है राजा ट्रेंच, ट्रेंच मतलब खाई, खाई मतलब मोटी सी खाई हो देगा बिम गेर बूरदी, बूरण की यहाँ कोनी माटी बूरदी, हाँ ऐसे कोनी भैया दस एक बटड़ तैयार हो गयो रो भी पर माटी का जी गुर्जा के बूर दियो जी बूर दी, ऐसे साइलेज नहीं बनेगा, ठीक है ना। हाँ पूरी दबाकर उसको भूमि से ऊपर लाकर उसके बाद एयर टाइट करना पड़ेगा, है ना, ठीक है। वे गड्ढे, नालियां, बुर्ज जिनमें साइलेज तैयार होता है उन्हें क्या कहते हैं अपने? अरे बोलो रे, उनको साइलो कहते हैं। और साइलो में जो चीज बना के अपने पूरी प्रोसेस तैयार करेंगे उसे इनसाइलिंग या साइलोइंग कहते हैं ना। देखो साइलो और साइलोइंग बनने की क्रिया, तो गड्ढों में जो सामान टोटल अपने डाला है, चाहे वो मक्का डाली है अपनों ने, चाहे वो ज्वार डाली है, चाहे वो जई की फसल डाली है, उसको दबा के जो पूरी प्रोसेस करेंगे ना राजा, इस प्रोसेस को तो साइलोइंग या इनसाइलिंग कहेंगे। और जिन बुर्ज में यानी टावर में, जिन गड्ढों में यानी जिन पिट में, जिन ट्रेंच या खाइयों में अपने बनाते हैं उसको साइलो कहते हैं। समझ गए बात ना, ठीक है। जो साइलो होते हैं, गड्ढे होते हैं, वो कितने प्रकार के अपने पास? तीन है। एक साइलो बुर्ज है, एक साइलो खाई है और एक साइलो पिट। यानी टोटल साइलो कितने प्रकार, यानी किया किया बड़ा है भाई जी साइलेज। तो गड्ढा बना सका आपा, टावर मतलब या ऊंची जमीन से ऊपर बना सकते हैं। और इसके अलावा अपने खाई, ये भी जमीन के अंदर बनी, खाई तो होगी थोड़ी सी लंबी, गड्ढा होगा गहरा और टावर क्या होगा ऊंचा। अब गांव में टावर देखा नहीं, यहाँ तो कौन टावर भूमि में दबाया है, यहाँ ऊपर पांखड़ी सी कट रही, ऐसा तो नहीं, टावर जमीन से ऊपर होगा, खाइयां और गड्ढे भूमि के अंदर होंगे। और साइलेज में आपने बात करी थी कि साइलेज में ये बात ध्यान रखनी है कि ये भूमि से थोड़ा सा ऊंचा बनना चाहिए।
और हल्के ढलानदार क्षेत्र भी होना चाहिए ताकि वर्षा का जल एंटर ना करे, अन्यथा क्या होगा, वो जमा यहाँ नीचे टेढ़ी तिरछी सी जगह देकर दलड बना लियो और बिंग में घेर छोड़ दियो, ऐसी ढलान में आओगो पानी में को दलड में कर कई दिना बाद घास तीरे में मेर बालियो जी, साइलेज तो पक गई, इया कौन करनी, समझे बात ना। तो तीन चीजें बनेगी, साइलो बुर्ज, साइलो खाई और साइलो पिट, ये अपने पास तीन होंगे। तो देखो साइलो बुर्ज की इसकी ऊंचाई कितनी है, उसका व्यास कितना है, डायामीटर, ऐसे अपने ट्रेंच की, ऐसे अपने पिट की। पर्सन ही पर्सन है, देखो पहला पर्सन, ये पर्सन, इसके अलावा इनका आकार का पर्सन। देखो ये जो बिंदु है ना, ये टॉपिक जो साइलेज वाला है, यहाँ से पर्सन कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम ले लेना आता ही आता है, चाहे वो JET है, चाहे वो ICAR है, चाहे वो पशु परिचर है, चाहे वो agriculturesupervisor है, BHU, CUET और कोई भी एग्रीकल्चर से रिलेटेड एग्जाम जहां पर एग्रोनॉमी की फसल आती हो या पशुपालन का टॉपिक आता हो, प्रश्न बनेगा। क्यों? देखो अगर पेपर में अपने एग्रोनॉमी पढ़ रहे हो, मक्का ज्वार जई अपने जब पढ़ेंगे, जब जई नाम आएगा तो अपने पढ़ेंगे यह है साइलेज और है दोनों में काम आती है, तो भी प्रश्न साइलेज का है। मक्का पढ़ेंगे तो सबसे अच्छी फसल है ना, तभी अपने कहेंगे मक्का ज्वार जई, यही बात आनी है। तो कहीं से प्रश्न कैसे बन सकता है, तो ऐसी स्थिति में अपने ध्यान रखना है। और अब अपने पास पता है कि भाई एग्जाम की डेट अपने को अनाउंस हो गई है, तो एक एक पॉइंट पे अपने को काम करना है, है ना, ठीक है। तो जो साइलो बुर्ज है, यानी बुर्ज का मतलब टावर है, ये जमीन से ऊपर बनेंगे, तो ये 8 से 10 फीट व्यास के होंगे, मतलब व्यास डायामीटर इतना लेना चाहिए। और लंबाई या ऊंचाई कितनी होनी चाहिए, 20 से 22 फीट ऊंचे होने चाहिए। 20 से 22 फीट ऊंचा टावर तो ऊंचा ही होगा भाई जी, है ना। तो 20 से 22 फीट ऊंचे होने चाहिए और जो व्यास है वो क्या 8 से 10 फीट, 8 बाई 10 होना चाहिए। जी क्या नहीं कहा 20 बाई 30 गो 40 बाई 40 गो प्लाट पड़े का जमा डब्बी वर्गो घर, हाँ तो वो डब्बी वर्गो को नहीं, वो टावर ही है, ठीक है। हाँ 8 बाई 10 गो और बीस, बीस बाई बाईस है ना, 20 से 22 फीट ऊंचा होना चाहिए और ये 8 से 10। उसके बाद आता है जो साइलो खाई है, जो ट्रेंच अपने बनाएंगे, जो खाई बनाएंगे जिसके अंदर ये पदार्थ भरेंगे, पदार्थ का मतलब ये फसलें, तो जो गहराई है वो 8 फीट होनी चाहिए और चौड़ाई 7 से 8 फीट, 8 फीट गहरी और 7 से 8 फीट भी चौड़ी होनी चाहिए। ऐसे अपने लिख सकते हैं इसको, 8 फीट ही गहरी 8 फीट ही चौड़ी, सेम 7 से 8, ठीक है। ये जो आंकड़ा है अपने आरबीएससी बुक का ऑथेंटिक आंकड़ा है, सरकारी जो बुक में लिखा हुआ है वो आंकड़ा है ना, अपने ऐसे नहीं कभी यहाँ ऐसे उठा के थान चेप दूं कि ओ ये ना भाई जी, ये अपने बुक में लिखा हुआ है वो ही अपने आंकड़े बात करेंगे। मैं आपको हमेशा कहता हूँ सरकारी किताब चाहे वो आरबीएससी की है वो एनसीईआरटी की, अपने तो भैया वो फॉलो करेंगे। और इसके अलावा कोई कुछ उत्तर मानता हो भैया, ये सरकारी किताब ही किसी भी वाद विवाद की स्थिति में सरकारी किताब का जो ये आंकड़ा है ना, ये आंकड़ा बिल्कुल ऑथेंटिक माना जाएगा ना। तो आरबीएससी की बुक में अपने पास जो आंकड़ा है वो अपने पढ़ेंगे, लंबाई चौड़ाई तो वही पढ़ेंगे, है ना, ठीक है। इसके अलावा जो साइलो पिट होगा वो आठ इंटू पांच इंटू चार फीट के होंगे, यानी लंबाई चौड़ाई और गहराई, ठीक है ना, लंबाई है चौड़ाई है और इसके अलावा गड्ढे की गहराई कितनी है, तो आठ पांच चार ये अपने लिखना है किसमें, साइलो पिट के अंदर। तो तीन हो गए अपने, साइलो टावर है, साइलो ट्रेंच और साइलो पिट है। आठ पांच चार का साइलो पिट है। जो साइलो खाई है, जो ट्रेंच है वो आठ इंटू आठ का रख सकते हो ना, चौड़ाई और गहराई। और जो अपने ये रख सकते हैं ऊंचाई अपने रखेंगे बीस से बाईस है, और ये कितना रखेंगे व्यास आठ से दस रखेंगे। अरे बोलू रे हाँ शाबाश, आगे ना बात समझ में, ठीक है। अब महत्वपूर्ण प्रश्न जहां से मुझे लगता है प्रश्न बनेगा वो प्रश्न है ये, साइलेज कौन सी फसलों से तैयार किया जाता है। यहां से जहां तक मेरा मानना है प्रश्न आने के इतने परसेंट चांस है, कितने परसेंट, सौ परसेंट यहां से प्रश्न बनने का पूरा पूरा चांस है, जहां तक मुझे लग रहा है, मेरा मानना है। देखो साइलेज के लिए मुख्य फसल कौन सी है, मक्का है, ज्वार है और जई है। तीन अपने बात करते हैं ना, मक्का, ज्वार और जई, ये साइलेज बनाने के लिए सबसे अच्छी फसल मानी जाती है। इसके अलावा साइलेज के अंदर नमी की मात्रा होती है ज्यादा और शुष्क पदार्थ की मात्रा क्या रखते हैं, कम रखी जाती है, ठीक है। मुख्य फसल कौन सी है, मक्का, ज्वार और जई। और जई, मक्का, ज्वार जो चारे वाली मुख्य फसलें हैं जिसके अंदर अपने बरसीम रिजका और जई सिलेबस के अंदर है, तो बरसीम रिजका जई तीनों वीडियो अपने अपलोड कर चुके हैं, उन तीनों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वो भी आप तीनों देख लेना। और ये बात इंपॉर्टेंट है, जो जई है ना, जई, ये जई आ भाई ये जई जई है, साइलेज प्लस है दोनों में, साइलेज प्लस है दोनों प्रकार की जो अपने परिरक्षी पदार्थ है या चारा संरक्षण है उन दोनों में प्रयोग की जाती है। कौन, जई है, ठीक है। इसके अलावा अपने चारे वाले फसलों में बरसीम और रिजका भी है, ठीक है। और मुख्य फसल आपको ध्यान रखनी है वो कौन सी रखनी है, बे ए भाई जे तीन ध्यान रखनी है। अपने आरबीएससी की बुक देखें और उसके अंदर जो महत्वपूर्ण है वो मक्का है, ज्वार है और जई, तीन मुख्य लिखी हुई है, तो तीन फसलों का प्रयोग करना है। और ऐसा प्रश्न बन सक, बनने के भी चांस बनते हैं कि भी एक ऐसी फसल का नाम बताओ या प्रश्न आ जाए साइलेज और हे दोनों के लिए कौन सी फसल उपयुक्त है, तब अपने क्या लिखेंगे, जई लिखेंगे। बरसीम चारे वाली फसलों का राजा है और रिजका क्या होती है, चारे वाली फसलों की रानी। और जो मक्का है, ज्वार है और जई है, इन तीनों को अपने किस में प्रयोग करते हैं, अरे बोलो साइलेज बनाने में। मक्का जिया मेज होता है और ज्वार क्या है, सोरगम बाइकोलर। और ज्वार से संबंधित एक महत्वपूर्ण और बात आती है, बता सकता है क्या कोई, बोलो।
एक महत्वपूर्ण बात है ज्वार से संबंधित, और जितनी भी बार अपने ज्वार पढ़ी अपने इसकी बात करी है, भोजन विषाक्तता भी मैंने बताया था, इतनी हिंट दे दूं, कोई कमेंट करके बता दो कि सर ज्वार में ये महत्वपूर्ण बात है, बोलो। अच्छा ठीक है भाई, देखो ज्वार के अंदर क्या है कि ज्वार की जो कच्ची पत्तियां हैं, उस कच्ची पत्तियों में क्या पाया जाता है राजा, एच सी एन कह दो या क्या पाया जाता है, घुरीन पाया जाता है। क्या पाया जाता है, एच सी एन या घुरीन, जिससे भोजन विषाक्तता उत्पन्न हो जाती है। क्या हो जाती है बोलो, भोजन विषाक्तता, फूड पॉइजनिंग भी हो सकती है। इसलिए अपने कहते हैं ना, ज्वार को जब खिलाना है ऐसी कंडीशन में आपको क्या करना है, ऐसी कंडीशन में पहले हल्की इरिगेशन कर देनी चाहिए ना, तो वो इसके अंदर आ जाएगी। तो मुख्य फसल अपने ये आगे चारा संरक्षण विपरीत समय के अंदर चारे को भूमि में दबाकर या किसी स्थान पर या किसी जगह पर या किसी क्षेत्र में सुरक्षित रखना चारा संरक्षण कहलाता है। फिर बात आती है साइलेज क्या आती है, भूमि में दबाकर तैयार किया गया चारा जिसके अंदर किसी प्रकार की गंध अन्य उत्पन्न नहीं हो, ना वो सड़ा हुआ हो और रसीला युक्त हो और उसके अंदर उस फसल के गुण हो उपस्थित, उसे साइलेज कहेंगे। अक्टूबर नवंबर में और अप्रैल से जून तक चारे की अपने पास कमी आती है। फिर अपने बात करी इन साइकिलिंग, इन साइलिंग या साइलोइंग प्लस साइलो। साइलो तो वे टावर हैं, ट्रेंच है या गड्ढे हैं जिनमें साइलेज बनाया जाता है, वो तो कहलाएंगे साइलो। और ये साइलेज बनाने की जो क्रिया है, process of making silage, this is called siloing, ठीक है, या इनसाइलिंग। तीन अपने बात करी, टावर की बात कर ली, इसके अलावा अपने ट्रेंच की बात कर ली और इसके अलावा अपने पिट या गड्ढों की। पिट तो है आठ पांच चार, और जो ये जो ट्रेंच है ये आठ की और सात से आठ के है ना, ये इसकी चौड़ाई कर लो या इसकी गहराई कर लो, ठीक है। इसके अलावा अगर टावर की बात की जाए तो अपने इसका व्यास देखें तो आठ से दस और ऊंचाई देखें तो बीस से बाईस। और मुख्य अगर फसल की बात की जाए राजा तो मक्का है, ज्वार है और जई साइलेज के लिए मुख्य फसल मानी जाती है। समझ गए बात है ना। ये तो आती है मुख्य फसलें, किससे संबंधित, साइलेज से संबंधित मुख्य फसल कौन सी हो गई, साइलेज है क्या, बनाया कैसे जाता है, कैसे कैसे ये तैयार किया जाता है। अब अपने बात करेंगे सा-, यानी साइलेज का वर्गीकरण, यानी किस प्रकार से साइलेज के टाइप है, मीठी साइलेज, खट्टी साइलेज, भूरी साइलेज, है ना, ऐसी साइलेज वगैरह। इसके अलावा कितने परसेंट अपने नमी रखनी है साइलेज में, गड्ढे को भरेंगे कैसे, है ना, गड्ढे को भरेंगे कैसे, ये अपने बात करेंगे। उससे पहले देखो इन सभी का आप स्क्रीनशॉट ले लो या उससे संबंधित अपने बात कर लो, है ना। पहले ये देख लो, सारा स्क्रीनशॉट ले लो आप, खींच ली के भाई जी फोटो, हाँ खींच लो, जल्दी खींच लो, हाँ ठीक है, है ना। तो ये तो अपने बात होगी साइलेज से सामान्य परिचय के बारे में, इससे संबंधित शानदार आप मैटर को तैयार कर लो, ठीक है। दूसरी बात देखो, एग्जाम डेट का मैंने पहले ही कहा था पशुपरिचर का, अभी फार्म भरने अपने पास स्टार्ट हो गए हैं। और अब जो आगे देखें अपने परीक्षा की तिथि की बात की जाए तो मैंने फिर भी वही कह रहा हूं मैं, संभावित जो संरचना चल रही है वो अप्रैल से जून है, जो उनके विज्ञप्ति में लिखा हुआ था, तो अपने अप्रैल मान के तैयारी करनी है। सारी वीडियोस आपको AGRI DOSE BY PK प्लेटफॉर्म पे मिल जाएगी। टोटल अपने वीडियो अपलोड की जा चुकी है लगभग, और फ्री ऑफ कॉस्ट है, किसी भी प्रकार कोई पार्ट बी का चार्ज नहीं है किसी भी प्रकार का। पूर्णतः एग्रीकल्चर के स्टूडेंट को और तैयारी करने वाले स्टूडेंट को पूर्णतः समर्पित अपना चैनल है भैया, एक पैसा नहीं लेंगे आपसे, आप तैयारी करो बढ़िया, समझ गए बात ना। टोटल मैटर प्रोवाइड करेंगे और ये मैटर आरबीएससी और एनसीईआरटी बुक के आधार पर ही होगा। टोटल जो अपने एक बात लिखी है सारी अपने आरबीएससी बुक के अकॉर्डिंग लिखी है, कहीं आपको दोहराए वाली बात नहीं मिलेगी, है ना। पर्सन साइलेज से जो बनते हैं, तीन पर्सन ये बनते हैं जहां तक, यानी पर्सन तो अपने पांच या छह बनाएंगे जिसमें से एक पर्सन आना है, इस तरह का मैंने कह दिया। इसके अलावा पर्सन बनेगा कि भी साइलेज को जब अपने गड्ढों में भरते हैं ना तो विभिन्न प्रकार के एसिड बनते हैं, जैसे लैक्टिक एसिड है, एसिटिक एसिड है, ऐसे एसिड बनेंगे, अवायवीय जीवाणु बनेंगे, कितने परसेंट जैसे नमी रखेंगे, कितने परसेंट सॉरी रसीलापन या सॉरी शुष्कता रखेंगे, या नमी हो गया, रसीलापन या गिल्ला कितना रखेंगे और सूखा कितना रखेंगे, वो अपने बात करें। इसी के साथ वर्गीकरण में अपने बात करेंगे, है ना। तो अपने साठ चालीस के आसपास रेशो रखते हैं इनका। और इसी के साथ अगर अपने बात करें कि मीठी साइलेज कौन सी है, जीवाणु कौन से उत्पन्न करते हैं, वायु कौन सी करेंगे, लैक्टिक अम्ल कितना बनता है, एसिटिक एसिड जो अन्य जीवाणु, वो सारी बातें अपने भी करेंगे। तब तक इनके नोट्स बनाओ, जनरल जनरल बातें, ये साइलेज का ये पहला पार्ट अपनों ने। और नेक्स्ट वीडियो में अपने बात करेंगे साइलेज के वर्गीकरण के बारे में और साइलेज के अंदर नमी प्रतिशतता के बारे में, और इसके अलावा साइलेज के जो गड्ढे भरने की संपूर्ण विधि के बारे में अपने बात करेंगे, है ना। तो इनके आप प्यारे से नोट्स बनाओ। आज के लिए इतना बहुत है। जय हिंद, वंदे मातरम।